C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक नंबर नौ, Kismat ka Khel, सफ़ा नंबर सैंतालीस। बच्चों, एक Badshah के दो बेटे थे। बड़े का नाम Abbas और छोटे का नाम Bakkas था। दोनों मुख्तलिफ मिजाज और सोच के मालिक थे। एक दफ़ा Badshah ने अपने दोनों बेटों को बुलाकर एक सवाल किया, ये बताओ कि Insan Bada Admi कैसे बनता है? Abbas ने जवाब दिया, अब्बा हुजूर, Insan Bada Admi Daulat से बनता है। हम्म, यहाँ पर तस्वीर बनी हुई है और तस्वीर में Badshah अपने बेटों से बात कर रहा है। सफ़ा नंबर अड़तालीस। उसके बाद छोटे Shehzade ने अर्ज़ किया, अब्बा जान, Insan Bada Admi Mukadar से बनता है। हम्म, Badshah ने बड़े बेटे को बहुत बड़ी Rakam देने के बाद कहा, अच्छा, अब तुम Bada Admi बनकर दिखाओ। दोनों Shehzade रुखसत हुए। बच्चों, उस मुल्क में एक Gareeb Machera भी रहता था। Machera Machli पकड़ने वाला। शहज़ादा Abbas उस मछेरे के पास गया और वो Rakam उसको दी। Machera इतनी बड़ी Rakam देखकर बहुत खुश हुआ। उसने उस Rakam में से कुछ Rakam एक मटके के कोने में छुपा कर रख दी और बाकी Rakam लेकर बाजार गया और एक चादर ली और गोश्त लिया और बाकी Rakam चादर के एक कोने में बांध दी। वहीं एक चील ने चादर में गोश्त बंधा देखा तो वो उड़ती हुई आई और फुर से चादर खींचकर उड़ गई। सफ़ा नंबर उनचास। मछेरे की बीवी ने वो मटका जिसमें Rakam रखी हुई थी कूड़ा कबाड़ बेचने वाले के हाथ बेच दिया और इस तरह वो Machera एक मर्तबा फिर Gareeb हो गया। कुछ दिनों के बाद दोनों Shehzade उस मछेरे के पास आए और उसका हाल अहवाल पूछा, यानी उसकी खैरियत ली, तो मछेरे को गमगीन और Udas देखकर बड़े हैरान हुए।
मछेरे ने बताया कि मैं एक मर्तबा फिर Gareeb हो गया हूँ, तबाह बर्बाद हो गया हूँ, क्योंकि आपकी दी हुई Rakam मेरे हाथ से निकल गई है। बड़े Shehzade ने पूछा, मगर कैसे? मछेरे ने सारा किस्सा सुना दिया। अब छोटे Shehzade यानी Bakkas ने मछेरे को तसल्ली व तशफ़ी दी और कहा, फ़िक्र ना करो, अब मैं तुम्हारी मदद करूँगा। यहाँ पर एक तस्वीर बनी हुई है, उसमें Machera, उसकी बीवी दोनों खड़े हैं और शहज़ादा उससे बात कर रहा है। सफ़ा नंबर पचास। उसने मछेरे को एक रुपया दिया, लेकिन मछेरे ने वो रुपया एक तरफ़ फेंक दिया, क्योंकि इतनी मामूली Rakam से वो अपनी हालत कैसे सुधार सकता था। उसी शाम को मछेरे का एक वाकिफ़ कार Machera आया, यानी उसकी जान पहचान का एक Machera आया और कहने लगा, मेरा जाल फट गया है, अगर तुम कुछ पैसे दे दो तो मैं जाल की मरम्मत कराऊँगा। और उसकी औज़ में, यानी उसके बदले में आज जितनी मछलियाँ भी पकड़ूँगा ना, उसमें से आधी तुम्हें दे दूँगा। दूसरे दिन मछेरे ने जाल ठीक करके दरिया में डाला। काफ़ी देर के बाद उसमें सिर्फ़ दो ही मछलियाँ फंसी। चुनाचा घर वापस आया और एक Machli अपने पास रखी और दूसरी वादे के मुताबिक उस मछेरे को देने के लिए चला गया, जिसने उसे एक रुपया दिया था। अब रुपया देने वाले ने अपनी बीवी से कहा, आज Machli काट कर ही पका लो। यहाँ पर एक तस्वीर बनी हुई है, उसमें Machera और बीवी बात कर रहे हैं। बीवी Machli काट रही है और उसके हाथ में एक Heera चमक रहा है। सफ़ा नंबर इक्यावन। चुनाचे उसकी बीवी ने Machli काटनी शुरू कर दी। जब Machli का पेट चीरा तो उसके अंदर एक असली हीरे की कीमती अंगूठी पड़ी हुई थी। Machera और उसकी बीवी बहुत खुश हुए। वो अंगूठी को लेकर बाज़ार जा रहा था कि रास्ते में उसे दरख्त की शाखों पर फंसी हुई वो चादर नज़र आई जो चील उससे ले उड़ी थी। अब तो वो बहुत खुश हुआ। खैर, उसने बाज़ार में बहुत बड़े जोहरी के साथ वो अनमोल Heera बेच डाला, जिससे उसको बहुत बड़ी Rakam मिली।
आज वो Gareeb Machera बेहद Ameer आदमी बन गया था। उसने अपने लिए बहुत बड़ी Havelli बनवाई और बड़ी शान के साथ रहने लगा। Havelli में कई कनीज़े और नौकर थे। अब उसने बड़े पैमाने पर मछलियों का कारोबार भी शुरू कर दिया था। कुछ अरसे बाद दोनों Shehzade एक बार फिर उस Gareeb मछेरे की झोपड़ी में पहुँचे, लेकिन अब वहाँ एक महल था। सफ़ा नंबर बावन। लेकिन अब वहाँ आलीशान Havelli मौजूद थी। मछेरे ने शहजादों का इस्तकबाल किया। Shehzade मछेरे की शान और शौकत देखकर हैरान भी हुए और खुश भी। अब तो बड़े Shehzade को वाकई इस बात का यकीन हो गया कि महज Daulat से आदमी बड़ा नहीं बनता, बल्कि Kismat भी कोई चीज़ है। Bada Admi बनने में Kismat या Mukadar का भी बड़ा दखल होता है। सवालात। एक, Badshah ने बेटों से क्या सवाल किया? दो, शहज़ादा Abbas ने मछेरे को Rakam क्यों दी? तीन, Machera Udas क्यों था? चार, छोटे Shehzade से मिले एक रुपये का मछेरे ने क्या किया? पाँच, Machera Ameer आदमी कैसे बन गया? छः, बड़े Shehzade को किस बात का यकीन हो गया?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.